हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल MS PATHERIYA पे। और आज हम यूनिट नंबर सेकंड को स्टार्ट करने जा रहे हैं, kinematics को। अभी तक हमने पहली यूनिट के बारे में डिस्कशन किया, उसके बाद उसके जो न्यूमेरिकल्स हैं जो आए हुए हैं अलग-अलग एग्जाम्स के अंदर, अलग-अलग जगह पूछे गए हैं, उन सब के बारे में भी हमने डिस्कशन किया है। अब हम जो नेक्स्ट काम करने वाले हैं उसमें kinematics की यूनिट तो स्टार्ट कर रहे हैं, पर इस लेक्चर के बाद मैं आपको बेसिक मैथमेटिक्स के दो लेक्चर जरूर दूंगा, क्योंकि जब तक आपको बेसिक मैथमेटिक्स का नहीं पता होगा तब तक आप अब आगे नहीं बढ़ सकते। इससे पहले तो जो यूनिट नंबर फर्स्ट है उसके अंदर कोई ज्यादा बड़ी बातें नहीं थी, एक वो छोटा सा चैप्टर था। और मैं आपको बता दूं कि मैथ जो है जिस बच्चे का स्ट्रोंग होगा, जो बच्चा इस मैथ को स्ट्रोंग कर लेगा, जो अगले आने वाली दो लेक्चर्स हैं, वो मान के चलिए वो physics में अग्रणी रहेगा। इसलिए तो आज जस्ट बेसिक इंट्रोडक्शन दूंगा मैं। इसके बाद आपको जो भी मैथमेटिक्स का इंटीग्रेशन है, डिफरेंशिएशन है, लोगरिथमिक है, एंटी लोगरिथमिक फंक्शंस हैं, और उसके बाद ग्राफ्स हैं, वो सारी बातें करेंगे हम। दो या तीन लेक्चर में कोशिश करेंगे कि कवर अप कर दो, क्योंकि उस मैथ के बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना खराब करते हुए आज पहले तो इसके टॉपिक का डिस्कशन कर लेते हैं। और आपसे सीधी बात है, अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है, अगर आपको अच्छी बातें लग रही हैं, तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कीजिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, आगे बढ़ने का मौका मिले। ठीक है, क्योंकि आपका बाइक में जैसे पेट्रोल होते हैं, जैसे ही सब्सक्राइबर भी हमारे लिए पेट्रोल का काम करते हैं। हम आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए और ज़्यादा कंटेंट को जनरेट करेंगे। पूरा इलेवेंथ पूरा ट्वेल्थ में कोई पैसा नहीं लिया, फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहा हूं आपको। The frame of reference motion in straight line, पहला टॉपिक होगा frame of reference motion in straight line. Position time graph, position time के बीच ग्राफ बनवाएगा। Speed and velocity, uniform and non uniform motion, average speed, instantaneous velocity, uniformly accelerated motion, velocity time and position time graph, relationship, relations for uniformly accelerated motion, scalar and vector quantity, vector क्या होता है, addition and subtraction, scalar and vector product, unit vector, इसके बाद resolution of a vector and relative velocity, motion in a plane, projectile motion और यूनिफॉर्म circular motion. इस प्रकार से ये सारी बातें आपको कवर अप करनी है वन बाय वन करके। इसमें वेक्टर का चैप्टर भी मैंने ऐड कर दिया है, यूनिफॉर्म circular motion का चैप्टर भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है, और ये पूरा का पूरा हमने motion in straight line में पढ़ना है। फिर हम motion in straight line के बाद motion in plane के बारे में बात करेंगे। पहले motion in straight line में बात करते हैं और एक एक बात को अच्छे से आत्मसात करते हैं। ठीक है, अब बेसिक इंट्रोडक्शन की जब हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले अगर हम इसके बेसिक इंट्रोडक्शन पे ही चलें तो मैं आपको बेसिक इंट्रोडक्शन पे ही लेके आता हूं। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले ये बात जानिए कि जो यूनिट नंबर फर्स्ट था, यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर जितने भी physics के लॉज हो सकते हैं फंडामेंटल, उसके बाद दूसरे लॉज वो अलग बात है, दूसरे फोर्सेस की अलग बात है, हम यहाँ फंडामेंटल की बात करते हैं। जितने भी फंडामेंटल लॉज थे, जितने भी फंडामेंटल फोर्सेस थे, उन सब के बारे में हमने डिस्कशन किया। उसके बाद हमने उनके डायमेंशन फॉर्मूले को बना लिया। उसके बाद उस physics के अंदर एरर कौन-कौन सी हो सकते हैं ये बातें बना ली। यानी कि कहने का मतलब वो physics का आउटर क्राइटेरिया है जो हमें पहले पता होना चाहिए, एक बेसिक के बारे में हमें पता होना चाहिए कि physics में ये चीजें हो सकती हैं। तो इसलिए हमने फंडामेंटल फोर्स, फंडामेंटल के जो कंजर्वेटिव लॉज हैं उनके बारे में भी डिस्कशन करना होता है। हालांकि अब सिलेबस में नहीं है, पहले होता था चार फंडामेंटल फोर्स होते थे, चार फंडामेंटल लॉज होते थे जो नहीं बताया। Physics का यूनिफिकेशन होता था, physics के स्कोप होते थे, physics के अलग-अलग चीजें होती थी, उसके मेजरमेंट के अलग-अलग मेथड होते थे, पर वो अब सिलेबस में नहीं है, तो उसके, उसके बारे में हमने ज्यादा डिस्कशन भी नहीं किया। अब हम क्या करते हैं, अब हम बात करते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट, अब बेसिक से स्टार्ट करना है क्योंकि हम बिल्कुल स्टार्टिंग से हायर लेवल पे तो नहीं जा सकते। अब बेसिक से जब स्टार्ट करते हैं तो अब सबको पता है कि हर बॉडी motion में होती है, अपनी पोजीशन को चेंज करती है। जैसे कि मैं अभी यहाँ पे खड़ा हूं, कुछ समय के बाद ऐसे आगे चल रहा हूं, कोई ऑब्जेक्ट आपने देखा होगा वो भी चल रहा है, तो हर चीज चल रही है, कोई चीज रेस्ट पे बैठी हुई है, कोई चीज चल नहीं रही है। तो ये सारी की सारी बातें कि कब उसको हम रेस्ट कहेंगे, कब उसको हम motion में कहेंगे, कब उसको एक्सेलरेटेड कहेंगे, कब उसको कांस्टेंट कहेंगे, तो ये सारी बातें हमें यही यूनिट पढ़ाएगी। इसलिए हमने इसके बेसिक के बारे में, इसके बेसिक इंट्रोडक्शन के बारे में जानना जरूरी है, इनके बेसिक के बारे में जानना जरूरी है। तो यहां पे हम मेनली जो भी डिस्कशन करेंगे वो सारा डिस्कशन हमारा motion से रिलेटेड होगा, सारा डिस्कशन motion से। इसलिए इस ब्रांच का जो नाम है, इस यूनिट का नाम है, वो है kinematics. Kinematics वो ब्रांच है physics की। अब ये मत मान के चलिए कि ये physics खुद पूरी physics है, ये physics की एक ब्रांच है। तो इसमें क्या कहता है, इसे branch of physics, physics which deals with study of motion of objects. और मैं आपको बता दूं, ऑब्जेक्ट्स की motion के बारे में हमें बात करनी है। यहां पे जितने भी ऑब्जेक्ट आपने देखे हैं उन सभी ऑब्जेक्ट की motion के बारे में बात करनी है कि कब वो रेस्ट पे होगा और कब वो motion में होगा। इसलिए ये जो पहला चैप्टर है, इस पहले चैप्टर का नाम भी motion in straight line है। Kinematics के अंदर भी दो चैप्टर हैं, यानी कि अगर हम इनके चैप्टर की बात करें तो इसके अंदर भी दो चैप्टर हैं। एक चैप्टर है motion in straight line और इसी के दूसरे चैप्टर का नाम है motion in plane. तो हमने जो डिस्कशन करना है वो डिस्कशन करना है पहले चैप्टर का motion in straight line. जितना भी आपको सिलेबस दिखाया गया है ये motion in straight line का सिलेबस है, ठीक है। दूसरी बात, इस kinematics के अंदर जितनी भी हम स्टडी कर रहे हैं, ये सेकंड चैप्टर है, ये बाद में हम पढ़ेंगे, दूसरे चैप्टर को बाद में हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब इन चैप्टर्स की जो सीरीज मैं स्टार्ट कर रहा हूं, आज इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर रहा हूं, तो कई बच्चे ये सोचते हैं कि जी क्या जरूरत है, इंट्रोडक्शन तो हमें वैसे ही आता है। तो मैं आपको एक बात यहां पे फिर से कंफर्म कर दूं कि किसी भी चीज का बेसिक उसके इंट्रोडक्शन से स्टार्ट होता है। पूरी सीरीज के साथ बने रहना तो आपका फायदा होगा। मैं आपको ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी दिखाऊंगा जहां पे जैसे नाइन्थ क्लास में तो आप पढ़ के आए, नाइन्थ क्लास में जहां आपने यूनिफॉर्म वेलोसिटी और कांस्टेंट वेलोसिटी, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और कांस्टेंट एक्सेलरेशन दोनों पढ़े, वहां क्वेश्चन किए सिल्ली से। यहां पे मैं आपको यह भी फर्क दिखाऊंगा कि कई जगह तो uniform velocity, sorry uniform acceleration और कांस्टेंट एक्सेलरेशन को एक मान लिया गया, कई जगह पे यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और कांस्टेंट एक्सेलरेशन में माइनर डिफरेंस है। जब आपको दोनों मान के सोल्व करोगे तो वो भी ऑप्शन उसके अंदर है, और अलग-अलग होगा तो भी वो ऑप्शन उसके अंदर है। इसलिए मैं प्यारे बच्चों एक बात कहता हूं कि आपको पूरी सीरीज के साथ बने रहना है ताकि मैं वो सारे डिफरेंस आपको बता सकूं, वो सारी प्रॉब्लम्स मैं आपकी क्लियर कर सकूं। उसके लिए आपको बना रहना पड़ेगा। अगली बात, ये जो पूरी kinematics हमें पढ़नी है, ये सारी की सारी kinematics मैक्रोस्कोपिक के लिए हम यहां पढ़ेंगे भाई, मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के लिए पढ़ेंगे, ये याद रखना, माइक्रोस्कोपिक के लिए नहीं पढ़ेंगे। मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट कौन से होते हैं? बड़े ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे टेबल आपने देखी, कुर्सी देखी, गाड़ी देखी, इंसान को देख रहे हो, जो आपको आंखों से दिखाई दे रहा है। अब जैसे कि आप बात करोगे इलेक्ट्रॉन की, क्या इलेक्ट्रॉन आपको आंखों से दिखाई देता है? बिल्कुल दिखाई नहीं देता इलेक्ट्रॉन आंखों से, आप कभी नहीं देख सकते हो। इसलिए इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये सारे के सारे माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। उनकी स्टडी हम यहां नहीं करेंगे, उनकी स्टडी आपको हायर physics में करवाई जाती है, माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट की। इस माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट में ये जैसे ऐसे पार्टिकल आते हैं, इलेक्ट्रॉन हो गया, प्रोटॉन हो गया, सुना होगा आपने, न्यूट्रॉन हो गए, नाम तो सुन ही रखे होंगे। और इसकी स्टडी हम हायर physics में करते हैं जिसका नाम क्वांटम मैकेनिक्स है, और दूसरी में कुछ कुछ हिस्सा चला जाता है इसका अलग-अलग physics के अंदर। परंतु अभी हमें यह मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के बारे में बात करनी है, और ये पूरा का पूरा ब्रांच क्लासिकल मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग आता है। जो एक kinematics है, इसके बाद लॉज ऑफ motion हम पढ़ेंगे, इसके बाद हम वर्क एनर्जी एंड पावर पढ़ेंगे, system of particle and rotational motion पढ़ेंगे, इसके बाद ग्रेविटेशन पढ़ेंगे। ये सारे के सारे क्लासिकल मैकेनिक्स के अंडर आते हैं। ये पूरी चैप्टर जब हायर में जाओगे तो इस पूरी physics का नाम क्लासिकल मैकेनिक्स के नाम से पड़ जाएगा। पूरी physics को क्लासिकल मैकेनिक्स कहते हैं, ठीक है। तो kinematics वो ब्रांच है जो हमें motion के बारे में बताएगी, स्टडी करवाएगी। दो पार्ट में हमें इसको पढ़ना है, motion in straight line और motion in plane के अंदर।
मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट की physics है, माइक्रोस्कोपिक की नहीं है। ये बातें पूछ ली जाती है कई बार एग्जाम्स के अंदर, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। Now what is the difference between the kinematics and dynamics? एक टर्म आती है डायनामिक्स, इसी के अंदर डायनामिक्स नाम से टर्म आती है। डायनामिक्स टर्म्स का मतलब होता है, देखिए मान लिया जाए, समझिए आप इस बात को समझिए, ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब ये किसके ऊपर है? रेस्ट के ऊपर है, ठीक है। रेस्ट क्या होता है, motion क्या होता है, उसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे, पहले इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये ऑब्जेक्ट किस पे है? रेस्ट पे है। बाय समहाउ कैसे भी इस ऑब्जेक्ट को हमने motion में सेट कर दिया, इसी ऑब्जेक्ट में हमने किसमें सेट कर दिया? Motion में। यानी कि ये ऑब्जेक्ट पहले रेस्ट पे था और रेस्ट से डायरेक्ट किसमें चला गया? Motion में चला गया। पर हमें यह नहीं मालूम है कि ये रेस्ट से motion में जब गया है तो कैसे गया, हमें इसके कारण का नहीं पता है। तो जब कारण का नहीं पता हो कि वो बॉडी कैसे motion में आई है, तो उसको हम क्या कहते हैं? kinematics कहते हैं। तो branch of physics which deals with study of a motion of object without knowing the reason, without knowing the reason of reason of motion, उसकी motion का कारण क्या है। यानी कि कहने का मतलब जब ऑब्जेक्ट रेस्ट पे था और रेस्ट से motion में आया है, वो कैसे आया है, किस वजह से आया है, क्यों आया है, इस बारे में अगर हमें नहीं पता है तो उसको kinematics कहते हैं। अगर इस बारे में पता है तो उसको क्या कहते हैं? डायनामिक्स कहते हैं, ठीक है। यहां पे भी ऑब्जेक्ट रेस्ट से motion पे आएगा, यहां पे भी हमें स्टडी motion की ही करनी है, पर डायनामिक्स के अंदर हम उसके motion के कारण का पता लगाएंगे या पता होता है। कैसे? जैसे अगर ये रेस्ट पे है, पीछे से मैं एक फोर्स लगा दूं इसके ऊपर, मैं एक ब्लॉक को धका दूं फोर्स लगा के, तो ये motion में आ जाएगा। तो मुझे पता चला ये motion में क्यों आया, क्योंकि इसके ऊपर एक एफ नाम का फोर्स लगा है। समझ आई बात? यानी कि मुझे इस बात का मालूम है कि जब किसी ब्लॉक के ऊपर एफ नाम का फोर्स मैंने लगाया है तो ये ऑब्जेक्ट रेस्ट से किसमें आ गया है? Motion में आ गया। तो ये रेस्ट से motion में क्यों आया? क्योंकि इसके ऊपर एक पीछे से फोर्स लगा है, इसके कारण। तो अगर हमें रीजन पता है, if we know cause of motion, cause of motion, अगर हमें उसके motion का कारण पता है, तो this is the branch of physics which deal study with study of motion of object If we know the cause of motion, अगर हमें उसके motion का कारण पता है तो उसी ब्रांच का नाम डायनामिक्स हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे दो बातें आपको बताई है, एक तो kinematics और दूसरी डायनामिक्स। दोनों में डिफरेंस क्या है? kinematics कहती है कि ये ब्रांच है physics की जो motion के बारे में स्टडी तो करवाएगी, बट यहाँ पे हमें उसके motion में आने का कारण नहीं पता होगा कि ऑब्जेक्ट motion में कैसे आया है। यहाँ पे क्या कहती है, हम स्टडी ऑफ motion तो करेंगे पर यह हमें पता होगा कि हमने उस बॉडी को motion में कैसे सेट किया है। जैसे इसके ऊपर एक फोर्स लगाया तब वो रेस्ट से motion में गई है, तो यहां motion के कारण का पता होता है, इसलिए इसका नाम होता है डायनामिक्स। तो समझ लेना ये दोनों का मतलब क्या है, एक तो होता है kinematics, एक होता है डायनामिक्स। ठीक है, अब अगली बात करेंगे हम रेस्ट और motion में क्या डिफरेंस होता है। रेस्ट और motion में क्या डिफरेंस होता है, इस डिफरेंस को समझने के लिए आपको छोटी सी बात समझनी पड़ेगी। कैसे समझिए, अगर ये हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन, इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन जो आपने ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा है, इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज नहीं हो रही है विद रिस्पेक्ट टू सराउंडिंग के। अब ये ऑब्जेक्ट यहां पे प्रेजेंट है, देखिए अब इसकी क्या पोजीशन चेंज हो रही है। जब time t is equal to zero था तब भी ऑब्जेक्ट यहां है। अब मैंने दो सेकंड के बाद time t is equal to two second के बाद देखा तो भी ऑब्जेक्ट यहीं पे है, तो इसका मतलब इसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आया, इसलिए किस पे है, रेस्ट पे। अब मैंने क्या किया, मैंने इसको चलाना शुरू कर दिया ऐसे। अब ये time t is equal to zero था, फिर मैंने इसको ऐसे चलाना शुरू कर दिया, ऐसे चला रहा है। अब पहले टाइम टी जीरो पे यहां था, t is equal to two second पे आ गया, तो क्या हुआ, सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में इसकी पोजीशन चेंज होगी यहां से यहां तक, तो इसलिए हम इसको किसमें कहेंगे, motion में कहेंगे। यानी कि अगर विद रिस्पेक्ट टू टाइम और विद रिस्पेक्ट टू सराउंडिंग किसी बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है तो वो किस पे होगा, motion में। अगर उस बॉडी की पोजीशन चेंज नहीं हो रही है तो वो किस पे होगा, रेस्ट पे होगा। इस प्रकार से। तो यानी कि जब कोई ऑब्जेक्ट, दूसरा एग्जांपल देता हूं, दूसरा ऑब्जेक्ट ये है जब time t is equal to zero है और मैं थोड़ी देर के बाद time t is equal to पांच सेकंड पे देखता हूं तो ये ऑब्जेक्ट यहां पे आ गया, तो मैं क्या समझूंगा, इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज हो गई यहां से यहां तक, तो ये किसमें है, motion के अंदर है। अगर ये ऑब्जेक्ट टाइम टी जीरो पे भी यही है, time t is equal to पांच सेकंड पे भी देखा तब भी यही है, दस सेकंड पे देखा तब भी यही है, बीस सेकंड पे देखा तब भी यही है, तो ये किसके ऊपर होगा, रेस्ट के ऊपर होगा। ठीक है, तो मैंने यहां पे दो बातें आपको बताई कि रेस्ट और motion में क्या डिफरेंस होता है। अगर किसी ऑब्जेक्ट की position with respect to surrounding change हो रही है तो वो motion, अगर with respect to surrounding change नहीं हो रही है तो वो किस पे, रेस्ट पे हो जाएगा। तो चलिए इनकी डेफिनेशन मैं लिखवा देता हूं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो बाद में। तो यहां पे if position of, of an object does not change, position of an object does not change with respect to surrounding, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू सराउंडिंग। अब मैं सारे के सारी बातें बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूं, जो इलेवेंथ में पहली बार बच्चा हुआ उसके लिए भी और जो ट्वेल्थ का बच्चा है उसके लिए भी, हर बच्चे के लिए मैं ये सब, सब करवा रहा हूं, बिल्कुल स्लो तरीके से करवा रहा हूं। और इसको फिर मैं लेके जाता हूं IIT NEET तक, ताकि जो बच्चा, अब क्या होता है कई बच्चे कहते हैं जी हमने इलेवन ट्वेल्थ कर ली अब तो हम ड्रॉपर के लायक हो गए। तो मैं आपको बता दूं बहुत सारे पॉइंट यहाँ पे ऐसे लेके आऊंगा जो आपको पता चलेगा कि ये तो हमने कभी पढ़े नहीं। इसलिए मैं कहता हूं यहां बने रहिए, आप बने रहोगे तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा पूरे लेक्चर के साथ। और उसके बाद मैं गारंटी इस बात की मेरी है कि मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चंस भी यहाँ पे करवाऊंगा और लास्ट में जब आप एग्जाम दोगे तो आपको पता चलेगा क्या फायदा हुआ, आपको सारे फायदे पता चल जाएगा, पहले पर पूरा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। मोशन का मतलब यहां पे कहेंगे if position of object, if position of object change with respect to surrounding, ठीक है भाई, विद रिस्पेक्ट टू सराउंडिंग। अगर with respect to surrounding position change हो रही है तो उसको मोशन कहेंगे, और with respect to surrounding position change नहीं हो रही है तो उस पे किस पे कहेंगे, रेस्ट पे कहेंगे। तो सीधी सिंपल सी बातें हैं, कोई मुश्किल बातें नहीं है। डिफरेंस बताया है रेस्ट में और मोशन में क्या होता है, इसलिए अब जो हमने मोशन पढ़ा है ये, ये मोशन अलग-अलग तरह की मोशन होती है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा rectilinear motion, rectilinear motion, ठीक है। पहली हमने बात की rectilinear motion के बारे में, दूसरी हमने बात की circular motion या फिर rotatory motion, rotatory motion दोनों। तीसरी oscillatory motion या इसके साथ vibratory motion. और भी बहुत तरह की होती है पर आपको ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है, मेन यही है। rectilinear motion की इन्होंने बात की है, rectilinear motion, ठीक है भाई, रेक्टिलिनियर, सर्कुलेटरी, रोटेटरी, oscillatory और वाइब्रेटरी। अब इसके साथ एक मोशन और आ जाती है जिसको कहते हैं हम translatory, translatory motion, इस प्रकार। तो ये तीनों मोशन और इनके डबल हो गई छह मोशन, इनके बारे में हमें डिस्कशन करना है। तो चलिए डिस्कशन करते हैं। सबसे पहली जो मोशन हम लेंगे वो लेंगे हम rectilinear, rectilinear motion, और इसके साथ साथ हो जाएगी इसी का वर्जन ट्रांसलेटरी, इसी का हो गया translatory motion. दोनों में डिफरेंस क्या होता है ये समझिए पहले। जब तक डिफरेंस को नहीं पकड़ोगे तब तक काम नहीं बनेगा, क्योंकि एक का डिफरेंस पकड़ लिया तो सभी का ऐसा ही है। मैं एग्जांपल देता हूं आपको rectilinear और translatory motion का। सबसे पहले तो ये हमने डॉट बनाया, ये तो है एक ऑब्जेक्ट, खाली एक ऑब्जेक्ट, पॉइंट मास इसकी बात कर लो आप, ये क्या है, पॉइंट मास है, ठीक है। और एक ये है पूरी बॉडी, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे पॉइंट मास हैं, ऐसे बहुत सारे इसके अंदर पॉइंट मास है, तो ये पूरी की पूरा ऑब्जेक्ट हो गया, ये पूरा का पूरा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। यहां पे दो बातें आएंगी, एक तो आएगा पॉइंट मास और दूसरा आएगा ऑब्जेक्ट। जब कोई पॉइंट मास बिल्कुल स्ट्रेट लाइन motion में जा रहा है, without changing their orientation, without rotation, यानी कि ये पेन है, अगर ये पेन एक होता, मतलब ये एक ही पॉइंट से बना होता, ऐसे पॉइंट होता, एक ही मास से बना होता उससे, तो ये बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट लाइन में ऐसे जाता, तो हम इसको क्या कहते हैं, rectilinear motion कहते हैं। अब ये ना तो रोटेट कर रहा है ऐसे, ना तो रोटेट कर रहा है, ना अपनी ओरिएंटेशन को चेंज कर रहा है। इसके बावजूद अगर पूरी की पूरी बॉडी, ये पूरी की पूरी बॉडी जो ऐसे पॉइंट मास से बनी हुई है, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन motion में जाती है, समझे, ये पूरी बॉडी पूरी स्ट्रेट लाइन motion में जाती है, ताकि इस प्रकार से इसका प्रत्येक पार्टिकल्स, इस बॉडी का प्रत्येक पार्टिकल, देखिए इसके अंदर हजारों नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं और ये एक पार्टिकल्स है। जब एक पार्टिकल स्ट्रेट लाइन motion जाता है तो उसको कहते हैं rectilinear motion. अगर पूरी की पूरी बॉडी जिसके अंदर बहुत सारे पार्टिकल हैं वो स्ट्रेट लाइन motion में मूव कर रहे हैं तो हम उसको क्या कहते हैं, translatory motion कहते हैं। तो हम यहां क्या, क्या कहेंगे, when a single particle, single particle move in straight line motion, straight line motion without rotation, without rotation, बिना किसी रोटेशन के, बिना किसी रोटेशन के, ऐसी बातें चल रही, ठीक है। यहां पे when all particles of a body, all particles of a body, जब सभी के सभी बॉडी के particles, all particles of a body या all mass of a body moves in straight line motion, straight line motion, उसको हम क्या कहेंगे? हम translatory motion कहेंगे। दोनों में बेसिक डिफरेंस यही है, यहां पे एक पार्टिकल होता है, यहां पे पूरी बॉडी होती है, और ये पूरी की पूरी बॉडी का प्रत्येक पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में जा रहा होता है। समझिए, अब ये पेन है, ये पेन कोई एक पार्टिकल से नहीं बना, हजारों पार्टिकल से बना हुआ है। अगर इस पेन का एक पार्टिकल स्ट्रेट लाइन motion में जाता है तो उसको कहते हैं क्या? Rectilinear motion. और इस बॉडी के पूरे के सारे के सारे पार्टिकल स्ट्रेट लाइन motion में जा रहे हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? Translatory motion कहते हैं। बस यही डिफरेंस है। अब इसके बाद हमने दूसरी कौन? Circulatory and rotating. जब उस बॉडी का एक पार्टिकल circular motion कर रहा है with respect to fixed point, तो हम उसको हम क्या कहेंगे? Circular motion. और rotatory motion, उस बॉडी के प्रत्येक पार्टिकल अबाउट एक्सिस के रोटेट कर रहे हैं तो उसको हम क्या कहेंगे? Rotatory motion कहेंगे। अब इस एग्जांपल को समझिए, मैं आपको एग्जांपल देता हूं इसका भी। मान के चलिए ये पेन होल्डर है, देखिए इस पेन होल्डर को देखिए आप जरा ध्यान से। इस पेन होल्डर का अगर एक पार्टिकल लूं और वो ऐसे सर्कल में घूमना शुरू हो जाए, ठीक है, कैसे सर्कल में घूमना शुरू होगा? यहां पे हम बात करेंगे circular motion, circulatory और rotatory motion की। पहली हो जाएगी सर्कुलेटरी और दूसरी हो जाएगी रोटेटरी। सर्कुलेटरी और rotatory motion. मान लीजिए ये फिक्स्ड पॉइंट है जिसको आप सेंटर कहते हो, और इसके चारों ओर एक पार्टिकल ऐसे घूम रहा है circular पाथ में, circular पाथ में इस प्रकार से घूम रहा है, और इसका फिक्स्ड पॉइंट से डिस्टेंस हमेशा सेम रहेगा, क्योंकि आपको पता है सर्कल में रेडियस हर जगह सेम रहती है, इसलिए तो यहां पे क्या कहेंगे, when a particle, when a particle moves in a circle, moves in a circle with respect to fixed point, fixed point called center of, center of circle. चाहे आप ऐसे कर लो, फिक्स्ड पॉइंट और ब्रैकेट में लिख दो centre of circle is called, उसको हम क्या कहेंगे, is called circulatory motion. उसको हम क्या कहेंगे, circulatory motion. यानी कि इस पेन का केवल एक पार्टिकल ऐसे फिक्स्ड पॉइंट के अबाउट घूम रहा है तो उसको क्या कहते हैं, Circulatory motion. अब ये पूरा पेन होल्डर के सारे पार्टिकल, सारे पार्टिकल ऐसे घूमना शुरू कर दे तो हम उसको क्या कहेंगे, rotatory motion कहेंगे। तो हम क्या कहेंगे, if all the particles of a body, if all particles of a body rotates in circle, rotates in a circle with respect to fixed axis. अब की बार एक्सिस के अबाउट, वहाँ फिक्स्ड पॉइंट के अबाउट, डिफरेंस है दोनों में। जब ये पेन घूमेगा तो इसका फिक्स एक्सिस यहाँ से होगा, देखो ये जहाँ से मैंने पकड़ा हुआ, देखो जहाँ से मैंने ये होल्ड कर रखा है उसके अबाउट ये घूम रहा है ऐसे, तो इसका ये एक्सिस हो गया जो इससे पास हो रहा होगा फिक्स्ड। पर पार्टिकल कैसे घूमता है? पार्टिकल ऐसे घूमता है ऐसे, ये फिक्स्ड पॉइंट है इसके अबाउट घूमता है फिक्स्ड पॉइंट के अबाउट ऐसे, ये फिक्स्ड पॉइंट है इसके अबाउट ऐसे घूमता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? सर्कुलेटरी motion कहते हैं। पर जब मैं इसको यहाँ से होल्ड करता हूँ, जब ये ऐसे घूम रहा है तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हम कौन सी motion? Rotatory motion कहते हैं। तो दोनों में डिफरेंस है circular motion और rotatory motion में। All the particles of body rotates in a circle, सारे पार्टिकल बॉडी के रोटेट्स करें तो वो क्या होगी? रोटेटरी। अगर एक पार्टिकल रोटेट करे तो उसको हम क्या कहेंगे? Circulatory motion कहेंगे। ठीक है, इसके बाद आ जाएगा next oscillatory motion. Oscillatory motion, oscillatory motion, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग दूसरी कौन सी होगी? Vibratory motion, vibratory motion. ये समझने सारे जरूरी हैं भाई, क्योंकि इसी के बाद आप काम कर पाओगे, नहीं तो आप काम नहीं कर पाओगे। सर्कुलेटरी सॉरी oscillatory motion का मतलब मान लिया जाए कि ये फिक्स्ड पॉइंट है, इसके अबाउट एक पेंडुलम लटका हुआ है, सिंपल पेंडुलम। अगर आपको नहीं पता तो एक लोहे की बॉल लेके आइए और घर में जो धागा होता है उसको लोहे की बॉल से एक तरफ से जोड़िए और एक तरफ ऊपर किसी चीज से जोड़ दीजिए, फिर उसको इस तरफ खींच के छोड़िए तो ऐसे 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 करेगी, जिसको पेंडुलम कहते हैं। घड़ी भी आती है ऐसे ऐसे, इस प्रकार से ऐसे ऐसे रोटेट करेगी, तो उसको हम क्या कहते हैं? Oscillatory motion कहते हैं। Oscillatory motion क्या होती है? टू एंड फ्रो motion होती है, to and fro motion, fro motion about, about, about mean position, mean position किसके अबाउट है? Mean position with small frequency. Difference बता रहा हूँ भाई, with small frequency, with small frequency के साथ। ये भी टू एंड फ्रो motion है, सेम है, to and fro motion about mean position about mean position with large frequency, with large frequency. दोनों में डिफरेंस भी यही है, इसकी फ्रीक्वेंसी स्मॉल होती है, इसकी फ्रीक्वेंसी लार्ज होती है, यही डिफरेंस। और इसी पे क्वेश्चन आया है NEET के अंदर कम से कम तीन चार बार, IIT में, CUET में, दूसरे एग्जाम्स के अंदर। किस बात पे क्वेश्चन आया है मैं फिर से बता रहा हूं। इसके अंदर स्मॉल फ्रीक्वेंसी होती है oscillatory motion में, और vibratory motion में हाई फ्रीक्वेंसी होती है, लार्ज फ्रीक्वेंसी होती है। ये डिफरेंस आपको याद करना है। टू एंड फ्रो motion का मतलब जब बॉडी आगे की तरफ जाती है ऐसे तो उसको ट्रू कहते हैं, और जब पीछे की तरफ आती है तो उसको क्या कहते हैं, फ्रो motion कहते हैं। और इसी का नाम बैक एंड फोर्थ motion भी होता है, टू एंड फ्रो या बैक एंड फोर्थ हो, बैक जाएगा फोर्थ जाएगा, बैक जाएगा फोर्थ जाएगा। तो आप कोई भी motion कह दो, टू एंड फ्रो कह दो, बैक एंड फोर्थ कह दो, एक ही बात होती है। बस खास बात यह है कि इसकी फ्रीक्वेंसी कम होती है, इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है। तो ये बेसिक बातें थी जो हमने डिस्कशन की है इसके बारे में। अब मैं आपको इसके बारे में टाइप्स ऑफ motion की बात करूंगा मैं, और टाइप्स ऑफ motion में क्या-क्या आता है वो बात करेंगे हम। उससे पहले हम बात करेंगे एक टॉपिक की जिसका नाम है, जिसका नाम है frame of reference. हम डिस्कस करेंगे एक टॉपिक के बारे में जिसका नाम है frame of reference. इसके बारे में आपको मैं थोड़ा सा ज्ञान देता हूं तो आपको पता चलेगा कि frame of reference होता क्या है। तो देखिए, अगर मैं बात करूं, सपोज कीजिए ये एक गाड़ी है, ठीक है, इस गाड़ी के अंदर ये ड्राइवर बैठा हुआ पहला पर्सन है, ये एक और पर्सन है दूसरा, ठीक है, और ये तीसरा पर्सन बाहर बस स्टैंड पे खड़ा हुआ है, बाहर बस स्टैंड पे खड़ा हुआ है। ये गाड़ी इस तरफ जा रही है, we velocity के साथ जा रही है, motion पे है ये। अब क्या किया, ये तो ड्राइवर हो गया, मान लीजिए ये ड्राइवर हो गया, ये पहला पर्सन हो गया। इस पहले पर्सन ने इस तीसरे पर्सन के पास कॉल किया, कॉल करके ये पूछता है, ये यहां खड़ा हुआ बस स्टैंड पे, ये कॉल करके इस पहले पर्सन से पूछता है कि मैं आपको किस पे दिखाई दे रहा हूं, चलता हुआ दिखाई दे रहा हूं या रेस्ट पे दिखाई दे रहा हूं। तो आप सोचिए, एक गाड़ी में आपका दोस्त जा रहा है, आप बस स्टैंड पे खड़े हुए हैं, आपके दोस्त ने आपके पास कॉल किया और आपसे वो पूछना चाह रहा है कि मैं आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा हूं या फिर खड़ा हुआ रेस्ट पे। तो आप क्या कहोगे जी, चलते हुए दिखाई दे रहे हो, आप ऐसा ही कहोगे। अब क्या करता हूं मैं, अब ये क्या करता है, इस कॉल को होल्ड करता है, होल्ड करके क्या कहता है, इस दूसरा पर्सन जो कि कौन है, ड्राइवर है, इस ड्राइवर से ये पूछता, पहले तो तीसरे पर्सन से पूछा था, अब इस ड्राइवर से पूछता, ये कहता है कि मैं तेरे को चलता हुआ दिखाई देता हूं या रेस्ट पे दिखाई देता हूं उसी वक्त। तो ये ड्राइवर कहेगा आप मेरे को रेस्ट पे दिखाई दे रहे हो। तो अब देखिए, पर्सन एक है, पहला ही है, और उसी टाइम की बात है। तीसरा आदमी इसको कहता है कि आप motion में हो, पर दूसरा आदमी इसको क्या कहता है, तो आप रेस्ट पे हो। तो ये किसके ऊपर डिपेंड किया, ये फ्रेम के ऊपर डिपेंड करता है, ये देखने वाले पे डिपेंड करता है कि देखने वाला कहां है।
देखने वाला जब बाहर है, इस फ्रेम से बाहर है, तो इसको किसमें दिखाई दे रहा है? वी वेलोसिटी के साथ चलता हुआ। और जब देखने वाला फ्रेम के अंदर ही है तो उसके रिस्पेक्ट में तो ये किस पे आ जाएगा? रेस्ट पे आ जाएगा। तो इसका मतलब frame of reference ही आपको बताएगा कि कोई ऑब्जेक्ट कब रेस्ट में है और कब motion में है। अगर ये दूसरा पर्सन जब गाड़ी में है, पहला पर्सन भी गाड़ी में है, तो इसके रिस्पेक्ट में तो ये रेस्ट पे ही है, पर ये तीसरा पर्सन गाड़ी से बाहर का फ्रेम है, इसलिए ये कहेगा कि तुम दोनों किस पे हो? Motion के अंदर हो। इसलिए ये डिपेंड करता है किसके ऊपर? Frame of reference के ऊपर। तो frame of reference एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है जो किसके साथ अटैच रहता है? ऑब्जर्वर के साथ। That is frame of reference क्या है? एक कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है जो हमेशा ऑब्जर्वर के साथ रहता है और उसके हाथ में टाइम होता है, जो क्या करेगा? अपनी ऑब्जर्वेशन बनाएगा। कैसे? वो कहेगा कि ये रेस्ट पे है या motion पे है, यही तो ऑब्जर्वेशन बनानी है। तो frame of reference क्या हो गया? एक कोऑर्डिनेट सिस्टम है जो हमेशा ऑब्जर्वर के साथ रहता है, ऑब्जर्वर के साथ अटैच्ड रहता है, जिसके हाथ में टाइम है और वो अपनी ऑब्जर्वेशन बनाता है। जैसे अभी अभी ऑब्जर्वेशन बनाई, तीसरा कहता है motion में है, दूसरा कहता है रेस्ट पे है, इस प्रकार। तो हम क्या कहेंगे? It is a coordinate system, it is a coordinate system, coordinate system. ये कैसा है? कोऑर्डिनेट सिस्टम है, which attach with, attach with observer, जो किसके साथ अटैच होता है? ऑब्जर्वर के साथ, हैविंग क्लॉक इन हैंड। क्या क्या? Coordinate system which attach with observer having clock in hand by which he makes its observation, its observation, जो अपनी ऑब्जर्वेशन को लेता है, जो अपनी ऑब्जर्वेशन को बनाता है। जैसे कि अगर वो ऑब्जर्वर बाहर खड़ा है तो कहेगा कि ये motion में है, अगर वो ऑब्जर्वर अंदर खड़ा है तो वो क्या कहेगा? रेस्ट पे है। इसलिए उसने अपनी ऑब्जर्वेशन को बनाया है। अब इस बेस के ऊपर दो टाइप के फ्रेम आ गए। एक तो आ गया inertial, एक फ्रेम तो कौन सा आ गया? Inertial फ्रेम आ गया, जो पहला फ्रेम है inertial फ्रेम। Inertial फ्रेम कौन सा फ्रेम है? Inertial फ्रेम वो फ्रेम है जिसके अंदर Newton's laws of motion valid होते हैं। हालाँकि हम न्यूटन्स के लॉज ऑफ motion अगली यूनिट में पढ़ेंगे, पर आप ये पहले भी पढ़ के आ चुके हो थोड़े बहुत। तो हम क्या कहेंगे? A frame is said to be inertial, a frame is said to be inertial, said to be a inertial If Newton's laws of motion, Newton's laws of motion is valid, जिस inertial फ्रेम के अंदर Newton's laws of motion valid होते हैं उस फ्रेम का नाम inertial फ्रेम होता है। और मैं आपको बता दूं कि दुनिया में लगभग कोई inertial फ्रेम एग्जिस्ट नहीं करता है, कोई एग्जिस्ट नहीं करता। बस हम नियर टू inertial फ्रेम मान लेते हैं, जैसे कि कोई बस रेस्ट के ऊपर है, वहां से ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं तो वो क्या है, inertial फ्रेम में काउंट कर लिया जाता है। जब कोई ऑब्जेक्ट कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ मूव कर रहा है, यानी कि जीरो एक्सेलरेशन के साथ, जीरो एक्सेलरेशन के साथ, कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब जीरो एक्सेलरेशन के साथ चल तो रहा है, या तो रेस्ट पे है बिल्कुल, या चल रहा है तो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ, इसलिए तो इसको हम क्या कहते हैं, नॉन एक्सेलरेटेड motion भी कहते हैं, नॉन एक्सेलरेटेड फ्रेम भी कहते हैं, नॉन एक्सेलरेटेड फ्रेम भी इसका नाम होता है, ठीक है। और absolute, absolute inertial frame, inertial frame, absolute inertial frame does not exist, does not exist, ठीक है भाई, याद रखना ये बात। एब्सोल्यूट inertial फ्रेम यानी कि आप किसी एक पर्टिकुलर फ्रेम को ये नहीं कह सकते ये inertial है, आप रिलेटिव में बात करोगे। अब कोई बंदा बस के अंदर बैठा हुआ है, बस रेस्ट पे है और बाहर बाइक जा रही है, उनकी ऑब्जर्वेशन कर रहा है, तो क्या हुआ, यहां पे दो फ्रेम आ गए, इन दोनों फ्रेम को रिलेटिव में लिया उसने, यानी कि आप नहीं कह सकते कि बिल्कुल एग्जैक्टली ये फ्रेम है और इस फ्रेम को हम क्या कह सकते हैं, इनर्शियली। इसलिए रिलेटिव की बात की जाती है, यहां पे रिलेटिविटी में आप inertial फ्रेम को पता कर सकते हैं। एब्सोल्यूट inertial फ्रेम का मतलब होता है किसी सिंगल फ्रेम को आप inertial नहीं बोल सकते। इंपॉर्टेंट बात है, मैं आपको बता दूं, आपको कोई नहीं बताएगा, कहीं नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूं। Absolute inertial frame does not exist, inertial frame absolute exist नहीं करता है, यही बात मैं आपको बता रहा हूं। और दूसरा आ गया कौन सा, non inertial frame, non inertial frame, the frame in which Newton's laws of motion are not valid, the frame in which Newton's laws of motion is not valid, Newton's laws of motion is not valid. और इसको क्या कहते हैं, also called accelerated frame of reference, Accelerated frame of reference, इसको एक्सेलरेटेड frame of reference भी बोला जाता है। जैसे कि आपने पहले पढ़ा, इसको क्या कहते हैं, नॉन एक्सेलरेटेड, यानी कि यहां पे एक्सेलरेशन जीरो होनी चाहिए या कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ वो रेस्ट पे। अब यहां पे दो बातें हैं, या तो बॉडी रेस्ट पे हो या बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ जा रहा है, उसकी वेलोसिटी ही चेंज नहीं हो रही है, तो हम उसको क्या कहेंगे, नो inertial फ्रेम का नाम दे देंगे। और एब्सोल्यूट inertial फ्रेम एग्जिस्ट नहीं करता है, यह बात भी मैंने आपको बता दी है। यहां पे क्या हुआ, यहां पे एक्सेलरेटेड फ्रेम है, न्यूटन्स के लॉ वैलिड नहीं होते हैं यहां पे, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, non inertial. और आपको बता दूं, absolute, absolute non inertial frame can exist, ये एग्जिस्ट कर सकता है पर वो एग्जिस्ट नहीं करता, ये एग्जिस्ट कर सकता है पर वो एग्जिस्ट नहीं करता है। इसलिए ये frame of reference के बारे में मैं बातें इसलिए क्लियर कर रहा हूं क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनेगा और आता भी है, और इस frame of reference को जब तक नहीं जानोगे तब तक आपके काम नहीं बनने वाले हैं। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि ये frame of reference है जिसके हम बात करते हैं non inertial की, और ये जो पहले वाला लिया है इस frame of reference की हम बात करते हैं inertial की। यहां पे मैं क्यों कह रहा हूं कि कोई भी एब्सोल्यूट frame of reference क्यों नहीं एग्जिस्ट करेगा, देखिए मैं आपको बताता हूं। मान लिया जाए आपके पास एक frame of reference है, ये रहा, ये रहा एक्स, ये रहा वाई, ये रहा जेड। इस frame of reference को क्या बोला, एस बोला। उसी टाइम पे हमने एक frame of reference और ले लिया, ये रहा, ये कौन हो जाएगा, एक्स डैश, ये हो जाएगा जेड डैश, ये हो जाएगा वाई डैश, और इसको कहेंगे एस डैश, ठीक है। और ये फ्रेम v constant velocity से मूव कर रहा है with respect to S, S dash frame v velocity से मूव कर रहा है विद रिस्पेक्ट टू एस के। अब v is constant, velocity is constant, velocity constant है, वेलोसिटी कांस्टेंट है। अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो इस फ्रेम के अंदर जो भी चीजें आपको दिखाई दे रही है वो हमेशा वैसी ही दिखाई देंगी, क्योंकि यहां पे वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई। क्योंकि यहां पे वेलोसिटी मान लिया जाए 10 मीटर पर सेकंड के साथ जा रहा है, तो दो हलचल इस फ्रेम में हो रही है वो एज it is आपको दिखाई देंगी। अगर इसकी वेलोसिटी 10 से 11 हो रही है, 11 से 12 हो रही है, 12 से 13 हो रही है, तो बार बार चेंज हो रही है, तो इसको कहते हैं एक्सेलरेटेड। और एक्सेलरेटेड में जब आप पीछे वाले फ्रेम को देखोगे तो वो ऑब्जर्वेशन गलत हो जाएंगी, अलग हो जाएंगी। पर इसको क्या कहते हैं, inertial, क्योंकि यहां वेलोसिटी कांस्टेंट है। ये एक एस फ्रेम है, ये एक एस डैश फ्रेम है जो इसके रिस्पेक्ट में we velocity के साथ मूव कर रहा है, ठीक है। कांस्टेंट होनी चाहिए, अगर ये कांस्टेंट नहीं है तो फिर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा non inertial में, या न्यूटन्स लॉज ऑफ motion भी वैलिड नहीं होते हैं। तो आज के लिए पूरा बेसिक किया है मैंने। फिर इसके बाद motion in straight line में शुरू करेंगे, 1 dimension, 2 dimension, 3 dimension, path length क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, डिस्टेंस क्या होती है, वेलोसिटी क्या होती है, स्पीड क्या होती है, एक्सेलरेशन क्या होती है, अलग-अलग टाइप क्या होता है, फिर इनके न्यूमेरिकल करेंगे, फिर ग्राफ पे आएंगे, सब बातें करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.